शहीद सेवा दल हरियाणा द्वारा निकाली जा रही kargil यात्रा आज gohana पहुंची। नई अनाज मंडी के पास जनसेवक राजवीर सिंह दहिया यात्रा में शामिल हुए। इस दौरान purv sainik वेलफेयर सोसाइटी सोनीपत के अध्यक्ष सत्यपाल काजला, धर्मवीर गहलावत, जोगिंद्र सिंह, रण सिंह, हरस्वरूप व शहीद सेवा दल के सावन ने राजवीर दहिया का पगड़ी और फूलमालाओं से स्वागत किया। kargil यात्रा में जनसेवक राजवीर सिंह दहिया, purv sainik वेलफेयर सोसाइटी अध्यक्ष सत्यपाल काजला व अन्य खुली जीप में शामिल हुए और लोगों का अभिवादन स्वीकार किया। इस दौरान kargil यात्रा का एडवोकेट जय सिंह ठेकेदार ने अपने निवास के बाहर यात्रा का स्वागत किया। इस दौरान उन्होंने kargil यात्रा को युवाओं के लिए प्रेरणादायी बताया।
दिवस पर जो यात्रा निकाली जा रही है, उन शहीदों की याद में जिन्होंने अपने छोटे छोटे बच्चे छोड़ छोटे बच्चे छोड़कर, माँ बाप को छोड़कर देश के लिए शहीद हो गए, उनको याद करना हमारा सबसे पहला कर्तव्य है। जो हमारे देश की रक्षा, हम जो घर में सुरक्षित बैठे हैं, केवल उन्हीं शहीदों की वजह से बैठे हैं जो देश की सेवा करने लग रहे हैं। तो आज उनके यादगार में शहीदी दिवस पर जो यात्रा निकाली गई है, एक बहुत ही अच्छा काम है और उनको हमेशा हम याद करते रहेंगे जिन्होंने हमारे देश के लिए जान कुर्बान कर।
इस तरह की यात्राओं से किस तरह का युवाओं को जो है एक मैसेज मिलेगा?
इन इन यात्राओं से जवान बच्चों को, जवान बच्चे के सभी को एक मोटिवेशन होता है कि भाई उन व्यक्तियों को जिन्होंने अपने देश के लिए शहीद हुए, उनको हम याद करते हैं और मोटिवेशन होता है देश के लिए काम करने का, देश की निष्ठा के लिए, देश की राष्ट्रभक्ति के लिए। ये हमारा परम कर्तव्य भी है कि हम उन शहीदों को याद करते रहें।
agniveer योजना को लेकर तरह तरह के सवाल खड़े किए जा रहे हैं, तो ऐसे में क्या सैनिकों का जो मनोबल गिरने की बात की जा रही है, आप कितना सही मानते हैं?
नहीं, मेरा अपना निजी विचार है ये कि वह agniveer योजनाओं पर और ज्यादा, जैसे तीन साल चार साल के लिए, कम से कम आठ नौ साल के लिए ये योजना और बढ़ाई जाए, जिससे जो वहाँ सेवा करते हैं वो समाज की जो सेवा कर रहे हैं और यहाँ आने के बाद भी वो किसी न किसी उसमें एडजस्ट हो सकते हैं और समाज की सेवा करते हैं।
छोटूराम चौक के पास जनसामान्य ने यात्रा का फूलों की बौछार कर स्वागत किया। इस दौरान राजवीर दहिया ने दिन बंधु सर छोटूराम की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर नमन किया, जबकि आजाद सिंह डांगी व अन्य ने पुराना अड्डा पर यात्रा का स्वागत किया। जनसेवक राजवीर दहिया ने इस दौरान भगत सिंह चौक, शहीद चौक और जगजीवन राम चौक, अंबेडकर चौक पर माल्यार्पण कर महापुरुषों को नमन किया।
यात्रा के दौरान JAGAT MAHAN न्यूज से बात करते purv sainik वेलफेयर सोसाइटी के प्रधान सत्यपाल काजला ने कहा कि kargil के पीछे मकसद शहीदों को याद करना है और उन्हें सम्मान दिलाना है।
इस मकसद का ये है, लोगों के अंदर जो शहीद हुए हैं उनके प्रति जो है ना श्रद्धांजलि और उनके प्रति जो है ना एक बहुत बड़ा सम्मान चाहिए। और हमारी purv sainik वेलफेयर सोसाइटी सोनीपत जब से ये यात्रा डिस्ट्रिक्ट सोनीपत में घुसी है उसके बाद में निरंतर हम इनके सहयोगी रहे हैं और कोशिश कोशिश कर रहे हैं कि हम kargil छब्बीस जुलाई दो हज़ार चौबीस को सिल्वर जुबली kargil विजय दिवस की वहाँ हम कुछ हमारे पदाधिकारी वहाँ जा करके मनाए। और मैं इनको इनकी बहुत हम सहयोगी रहे हैं। लगभग पंद्रह दिन से हम इनके साथ हैं, हर गांव में इनके साथ जा रहे हैं, गांव वालों को मोटिवेट करते हैं।
वहीं इस दौरान जनसेवक राजवीर सिंह दहिया ने कहा कि ये यात्रा शहीद सेवा दल और purv sainik वेलफेयर द्वारा आयोजित किया जा रहा है, जिसके माध्यम से शहीदों को याद किया जा रहा है, जिसके लिए मैं यात्रा के आयोजकों को शुभकामनाएं देता हूं और जो भी जिम्मेदारी ये सेवक दल या purv sainik मेरी लगाएंगे उसे पूरी जिम्मेदारी के साथ निभाऊंगा। JAGAT MAHAN न्यूज के लिए gohana से तेजवीर सिंह की रिपोर्ट।
नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं JAGAT MAHAN न्यूज और मैं हूं आपके साथ तेजवीर सिंह। साथियों, आज gohana की नई अनाज मंडी से kargil यात्रा का आयोजन किया जा रहा है। इसमें हमारे साथ मौजूद है राजवीर सिंह दहिया, प्रसिद्ध समाज सेवी। इन्होंने इस यात्रा के लिए इस संगठन को जो है ये रथ भी भेंट किया। ये इनसे जानते हैं इसके पीछे इनका क्या मकसद है। राजवीर जी, आज आप ये kargil यात्रा में शामिल हुए हैं, इसके पीछे किस तरह की सोच है और क्या मैसेज आप देना चाहते हैं?
देखो, ये हमारे जो है ना एक शहीद सेवा दल है और साथ में हमारे जो एक सर्विसमैन है उनकी भी एक संगठन है और ये सब लोग मिलकर के एक यात्रा जो हमारे देश के शहीद हैं, जो कौमें अपने शहीदों को या जो देश अपने शहीदों को भूल जाते हैं तो उन देश की सीमाएं सुरक्षित करना भारी काम हो जाता है। तो उस वजह से हमने जो है सब उन शहीदों को याद करें जो हमारे देश की सीमाओं को सुरक्षित रखते हैं। तो उसका इन्होंने एक आयोजन किया है, उसमें शहीद सेवा दल और हमारी जो एक्स सर्विसमैन है इनका मुख्य रोल है। मैं तो इनका एक सहायक के रूप में इनके लिए काम कर रहा हूँ, तो मेरा बहुत ज़्यादा कोई बड़ा रोल नहीं है। मैं तो जो ये मेरी ड्यूटी जहाँ लगाएंगे आगे भविष्य में भी राज भी, मैं तो एक सामाजिक आदमी हूँ, समाज के लिए काम करता हूँ। तो इन्होंने इस ड्यूटी पे मेरे को बुलाया, मैं इस ड्यूटी पे इनके साथ खड़ा हो गया। जहाँ ये मेरी ड्यूटी लगाएंगे मैं इनके साथ खड़ा रहूंगा और मैं इनको इस बात के लिए मुबारकबाद देता हूँ शहीद सेवा दल को भी और हमारे जो एक सर्विसमैन है इनको भी, कि भी जो लोग अपने शहीदों का सम्मान करते हैं उससे हमारे समाज में जो हमारे युवा हैं और जो हमारे sainik हैं मौजूदा, उनको भी एक शक्ति मिलती है, उनको भी देश के प्रति, देश की सेवा करने का, देश की सुरक्षा करने का एक जज्बा पैदा होता है उनके अंदर। तो मैं इनको इस बात के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूँ, मुबारकबाद देता हूँ और मैं देश के लोगों से भी अपील करता हूँ कि ऐसे संगठनों के साथ जुड़े ताकि देश की सीमाएं सुरक्षित रहे और देश का भविष्य उज्जवल रहे। इसके
समाज में agniveer योजना को लेकर काफी नाराजगी देखी जा रही है और अभी कांग्रेस ने भी इस पे सवाल खड़े किए हैं कि जब तक agniveer योजना वापस नहीं होती तब तक हम संसद में चुप नहीं बैठेंगे। आपका क्या सोचना है इस agniveer योजना के ऊपर?
देखो, agniveer योजना वाकई में एक सैनिकों के साथ छलावा है, मैं इस बात में कहने में कोई संकोच नहीं करता। और ये agniveer योजना को इन्होंने जो सरकार ने विचार किया है, मैं कोई भी बात ऐसी नहीं कहना चाहता जिससे हमारे सैनिकों का मनोबल टूटे, लेकिन सरकार को इस तरफ ध्यान देना चाहिए और सरकार को जो हमारे purv sainik हैं, जो हमारे मौजूदा sainik हैं, जो हमारी नई भर्ती होती है, उसमें देश की सुरक्षा के साथ कोई भी पार्टीबाजी राजनीति नहीं होनी चाहिए और उनकी प्रॉपर ध्यान होना चाहिए देश का सूरवीरों के लिए। तो मेरी ये सरकार से मांग है कि भाई इस पर जैसे पुनर्विचार की बात चल रही है, कई दिन पहले मैंने पढ़ा था फिफ्टी फिफ्टी की बात है, मैं कहता हूँ फिफ्टी फिफ्टी ना करके एक प्रॉपर तरीके से अगर कोई आदमी गलती कर देता है, हमारे से कोई गलती हो जाती है, समाज के सामने क्षमा याचना करने में कोई बुराई नहीं है। अगर कोई पॉलिसी बनाते हैं, कल को मैं भी राजनीति में आता हूँ, मेरे से कोई पॉलिसी गलत बन जाती है तो उसको दुरुस्त करने में कोई दिक्कत नहीं होती। हमने पीछे किसानों का मुद्दा था, सरकार ने उसको वापस लिया, हमने भी उसके लिए सरकार का धन्यवाद किया, भाई हम किसानों के साथ खड़े थे। एक साल तक मैंने मेरी मेरा ऑक्सीजन का काम है, मैंने लोगों की बॉर्डर पर फ्री सेवा करी है किसानों के उस पर भी। और आज भी मैं सरकार से गुजारिश करता हूँ और जो हमारी विपक्ष की पार्टी है उनसे भी कि इस मुद्दे पर राजनीति ना कर करके इसको देश हित में और सैनिकों के हित में बात करनी चाहिए। हमने इस पर हमने सार्वजनिक तौर से बहुत ज्यादा बयानबाजी नहीं करनी चाहिए और जिससे हमारे सैनिकों का मनोबल गिरे, ऐसी पक्ष और विपक्ष किसी भी आदमी ने ये विचार नहीं रखने चाहिए।
युवाओं को क्या मैसेज देना चाहेंगे? आज ये kargil यात्रा, हमारे देश के काफी sainik जो है इस kargil युद्ध में शहीद हुए थे, तो युवाओं को किस तरह से भागीदारी इसमें करनी चाहिए जिससे देशभक्ति की भावना आने वाले युवाओं में, बच्चों में, सब में जाए?
देखो, मेरी युवाओं से मेरा आह्वान है कि वो ज्यादा से ज्यादा समय जो और चीजों में ना लगा करके अपने पढ़ाई में, देश की सुरक्षा की बातों में, देश को आगे बढ़ाने के कामों में उनमें लगना चाहिए। आजकल मैं युवाओं को देखता हूं कि वो जो है ना थोड़ा सा गलत दिशा की तरफ जा रहा है। तो जब तक हमारा जवान ठीक नहीं होगा, जब तक हमारे देश का भविष्य ठीक नहीं होगा, तो सीमाएं सुरक्षित रखना भी हमारे लिए बहुत कठिन कार्य हो जाएगा। देश भले ही चाहे कितना शक्तिशाली हो जाए, लेकिन मैं लोगों से कहता हूँ कि देश की भावना रखनी चाहिए और हर आदमी को फौज के प्रति बहुत ज़्यादा समर्पित रहना चाहिए और हर आदमी को फौज को अपनी नज़रों से ऐसे देखना चाहिए जैसे मैं भी एक sainik हूँ।
जी,
मेरी युवाओं से ये अपील है कि वो अपने आप को भी देश का एक sainik समझें और जितनी भी हिस्सेदारी हो, कोई जरूरी नहीं कि आप फौज में भर्ती होकर जाओगे वहाँ आप देश की सेवा कर सकते हो। आप किस, किसी भी तरीके से संगठन से जुड़ सकते हो और धार्मिक संस्थाओं से जुड़ सकते हो, आप इंटरनल सुरक्षा से जुड़ सकते हो। बहुत सारी चीज़ें युवाओं के लिए और हमें अपने देश के प्रति बहुत ज़्यादा वफादार और बहुत ज़्यादा मतलब निष्ठावान होना चाहिए।
आप लगातार समाज सेवा के कार्यों में तो लगे रहते हैं, तो आज इस यात्रा के साथ जुड़े हैं, तो ये यात्रा के साथ आप कहां तक चलने वाले हैं और किस तरह से इस यात्रा के आयोजक जो संगठन है उसको सहायता आप करने वाले हैं?
देखो जी, मैंने सहायता की तो ये है जो ड्यूटी है संगठन और एक सर्विस मैंने मेरी लगाएंगे, मैं इनकी भावना को ठेस नहीं पहुंचने दूंगा। और मैं जो kargil की बात, इस यात्रा की बात है, इस यात्रा में मैं आज मलाना गांव तक इनके साथ हूँ।
जी
उसके बाद ये हमारी जो ना पानीपत जिले में चली जाएगी कल से, तो पानीपत में जो हमारे और लोग हैं वो आके इसको फॉलो करेंगे। और इनको अगर मेरी जरूरत कहीं देश में kargil में भी मेरे को बुलाने की जरूरत पड़ेगी तो मैं kargil भी इनके साथ पहुंचूंगा।
जी, तो दर्शकों ये थे राजवीर दहिया, जो कि वैसे तो राजनीतिक हैं, समाज सेवी हैं, लेकिन आज इनसे हम राजनीति की बात नहीं करेंगे क्योंकि आज ये एक ऐसी यात्रा में शामिल हो रहे हैं जो कि देशभक्ति की भावना से और ओतप्रोत है और युवाओं में ऐसी भावना ये भरने का काम करेगी, उसमें ये सहयोग कर रहे हैं। देखते हैं ये यात्रा युवाओं में और समाज में कितना बदलाव ला पाती है। JAGAT MAHAN न्यूज के लिए तेजवीर सिंह, नमस्कार।